गर्मी के दिनों की शुरुआत में मौसम के साथ साथ तापमान में भी बदलाव होता है। यही वह वक्त है जब आपको ज़रूरत है मौसम के अनुसार खुद को ढालने की। जैसे जैसे गर्मी नज़दीक आ रही है, आपको अपने खान पान में कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए ताकि सेहत बरकरार रहे। जानिए पाँच खास बातें। गर्मियों में आने वाले फलों में पानी की मात्रा काफ़ी होती है, इसलिए इनका सेवन ज़रूर करें। जैसे तरबूज, खरबूज, खीरा आदि को नियमित लेने से शरीर में पानी के साथ खनिज लवणों की भी पूर्ति होती है। गर्मी में सामान्य खाना जैसे दाल, चावल, सब्जी, रोटी आदि खाना ठीक रहता है। गर्मी में भूख से थोड़ा कम खाना चाहिए। इससे आपका हाजमा भी ठीक रहेगा और फुर्ती भी बनी रहेगी। इसके साथ तली हुई चीज़ों को ज़्यादा न खाएँ, यह आपका हाजमा बिगाड़ सकते हैं। गर्मियों में शरीर का अधिकांश पानी पसीने के रूप में वाष्पीकृत हो जाता है, इसलिए दिन में कम से कम चार लीटर पानी पिएं। गर्मी में नारियल पानी, छाछ और लस्सी पीने से भी जल का संतुलन बनाए रखने में मदद मिलती है। गर्मी के मौसम में तली और मसालेदार चीज़ें खाने की इच्छा ज़्यादा होती है, लेकिन इस मौसम में इन चीज़ों से बचा जाना ही बेहतर होता है। खाने में बहुत ज़्यादा नमक भी न लें। नमकीन मूंगफली, तले हुए पापड़, चिप्स और तेल में तले हुए खाद्य पदार्थ नहीं खाएं तो बेहतर होगा। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।